Hello friends, welcome back to the channel Yummy Reviews में आपका स्वागत है। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी जरूर दबाइए ताकि हमारे नए Yummy Review सबसे पहले आप तक पहुंचते रहें। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूं बाउली का स्पाई रोल। दोस्तों, ये मज़ेदार चोको बेस से तैयार किया गया है। सॉफ्ट swiss roll है, इसमें चोको क्रीम से भरपूर ये है। आप इसकी पैकेजिंग जब देखते हैं तो आपके मुंह में वैसे ही पानी भर आएगा। देखिए किस तरह से स्प्रिंग्स इसमें गोल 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 घुमा रखे हैं और जो ब्लू कलर के बीच में चॉकलेट और वेनिला निकल के बाहर आ रहा है, वो देख के तो पानी मन में, मुंह में तो बाद में आएगा, मन में पहले आ जाएगा। तो दोस्तों, अगर हम इसके ज़रूरी सूचनाओं की बात करें तो ये दस रुपये के पैकेट में उपलब्ध हैं। हमें चार महीने मैन्युफैक्चरिंग के बाद दोस्तों हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। चार महीने तक ब्राउन डॉट इस पर हमारे को ये दिखता है, देखिए ध्यान से आप। इसका मतलब ये है कि ये एक नॉन वेज आइटम है और कंपनी बोलती है कि इसमें केवल अंडे का प्रयोग किया गया है। एफ एस एस ए आई किसे ये लाइसेंस लेके बनाया गया है। दोस्तों, इस पैकेट का वेट थर्टी थ्री ग्राम्स है, जबकि ये हमें एनर्जी पर हंड्रेड ग्राम उपलब्ध कराता है तीन सौ छियालीस किलो कैलोरीज, तो लगभग एक सौ चौदह किलो कैलोरी हमें इस पैकेट से मिलेंगे। दोस्तों दोस्तों सभी केक्स की तरह इस केक्स में जो इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया गया है वो मैं आपको बता दूं। cake में मैदा का, शुगर, अंडा, ग्लूकोज, फ्रक्टोज सिरप जो रहता है उसका, milk solids, cocoa solids, cocoa cream, edible vegetable oil का इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। इसके अलावा इसमें आर्टिफिशियल फ्लेवर का भी इस्तेमाल किया जाता है, तो इसमें किया गया है। अब दोस्तों, इसको देख के मेरे मुंह में पानी भर रहा है, तो मैं चाहता हूं मैं जल्दी से इसका review आपके लिए कर दूं। तो इसको खोलने का वही हम इसको एक किनारे से पकड़ के खींच देंगे और ये हमारे सामने दोस्तों निकल के आ गया हमारा स्पाई रोल। अब दोस्तों इसमें क्या स्पाई है वो हम देखते हैं। ये देखिए, जो बोला था वही है कंपनी ने। ये देखिए, जो इसका बेस है वो पूरा चोको से भरपूर है। देखिए, यही प्योर चॉकलेट सारा इसमें रहता है। ये देखिए किस तरह से इसको डिज़ाइन डिज़ाइन गोल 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 सर्कल में घुमाते हुए लेके गए हैं। ये पूरा ब्रेड और ब्रेड के अंदर चोको, पूरा चॉकलेट फ्लेवर डला है। तो मैं अब इसको चेक करके बता देता हूँ। ये देखिए, इसकी सॉफ्टनेस हमें पता लगती है कि ये फ्रेश आइटम है। ये इसकी सॉफ्टनेस देखिए, ये देखिए cake भी बिल्कुल सॉफ्ट है। cake के अंदर ये अंदर भी क्रीम का इस्तेमाल किया गया है दोस्तों। अब मैं इसको टेस्ट करके आपको बता देता हूँ। अगर आपने इसको टेस्ट किया है तो कमेंट सेक्शन में मुझे अपना एक्सपीरियंस बताएं कि आपको ये कैसा लगा। और अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसके लिए लिंक दे दिया है, आप वहां से ख़रीद सकते हैं। मैं इसका टेस्ट आपको बता देता हूँ।
हम्म दोस्तों, जो इसका सॉफ्ट चोको बेस है और जो चोको क्रीम इसमें इस्तेमाल की गई है वो मुंह में रखते ही इसको ऐसे घुलता है कि आपको एहसास कराता है कि यस यार कुछ अच्छा खाने का आइटम है। लेकिन ये चूँकि नॉन वेज आइटम है, अंडे का प्रयोग किया गया है, तो मेरे वो दोस्त जो वेजिटेरियन हैं वो इसको ना खाएं तो ही ठीक है। और अगर कोई दोस्त जो वेजिटेरियन है लेकिन अंडा भी बहुत से लोग हैं जो वेज में नहीं मानते हैं, तो वो लोग इसको आज ज़रूर इसको चेक करके देखें, ये आपको अच्छा लगेगा। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और किसी स्पेशल प्रोडक्ट का अगर आप review देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, मैं इसका review करूंगा। तो जल्द ही आपसे मिलते हैं एक नए चटपटे मज़ेदार Yummy Review के साथ। Thank you दोस्तों।